दोस्तों एक बार फिर से लेकर हाजिर हूं आपकी खिदमत में बहुत ही जैकपॉट मुकाबला जो कि खेला जाएगा dream11 के ऊपर एक करोड़ एक लाख की मेगा लीग के साथ। प्राइस काफ़ी बड़े हैं, कंपटीशन भी आपको बढ़िया देखने को मिल जाएगा। E C S Dresden T ten का जो मैच नंबर आठ रहेगा, जर्मनी और नॉर्वे के बीच में खेला जाएगा। दो टाइम दोनों टीमें श्रृंखला में आमने सामने हो चुकी हैं। एक मुकाबला जहां पहला मुकाबला नॉर्वे ने वॉन किया था, वहीं लास्ट मुकाबला चेज करते हुए वॉन किया जर्मनी की टीम ने। तो दोनों टीमें टक्कर की आ जाती हैं, स्ट्रॉन्गेस्ट दोनों टीमों में से कोई ज़्यादा आपको देखने को नहीं मिलेगा, मतलब वन साइड मुकाबला नहीं खेला जाएगा। आज आपको एसएल के लिए, जीएल के लिए डबल साइडर टीम से ही क्रिएट करनी है। हेड टू हेड में अगर आप जाएंगे तो वहाँ पर ज़्यादा विनिंग टीमें आप जर्मनी के पक्ष में क्रिएट कर सकते हैं। आज के मुकाबला में मैदान बैलेंस पाया जाएगा, टॉस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस रोल अदा करेगी आपके लिए। नॉर्वे टीम को डिफेंड करना काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि इसने पहला मुकाबला तेज़ी के साथ रन बनाते हुए पहली इनिंग में बल्लेबाजी करते हुए वॉन किया था। जर्मनी टीम को चेज़ करना काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है और जर्मनी टीम चेज़ करते हुए अच्छा परफॉर्मेंस देती है, तो इस चीज़ का आप ध्यान में रखिएगा। अगर जर्मनी टीम चेज़ करने आएगी तो जीएल में आप ज़्यादा टीमें जर्मनी के पक्ष में क्रिएट कीजिएगा। अगर नॉर्वे टीम डिफेंड करने आती है तो ज़्यादा टीमें आप नॉर्वे के पक्ष में क्रिएट कर सकते हैं। ये चीज़ों का ध्यान रखते हुए अच्छा खासा टीम आप आज क्रिएट कर पाएंगे। तो बाकी मैं आपके सभी डाउट्स क्लियर करूंगा वीडियो में डीपली जाने से पहले। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, फॉलो कीजिएगा। साथ में टेलीग्राम के ऊपर लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इंटरफेस आपके सामने है, ये हमारा official Telegram channel. Line up announce होने के बाद बहुत सारे चेंजेस कर दिए जाते हैं, तो वहीं पर मिलेगा आपको इस मुकाबला का फाइनल रिपोर्ट, फाइनल अपडेट। शुरुआत करेंगे विकेट कीपिंग सेक्शन के साथ। अहमद बहुत ज़्यादा लेट खेलने आएंगे भाई। इनका जो बैटिंग ऑर्डर है वे इब्राहिम रमानी के बाद नंबर सात पर रहता है। ऊपर की अगर सात विकेटें गिरेंगी तो ये आपको बल्लेबाजी करते नजर आएंगे। इनकी बजाय आप आगा को ले सकते हैं जो नंबर चार पर आपको खेलते नजर आएंगे। बैटिंग के पक्ष से आगा एक सेफेस्ट ऑप्शन होगा जिन्हें बल्लेबाजी करने का मौका मिल जाएगा। बैटिंग की बात करें तो गाइस बैटिंग में रोहित अगेन बड़ी पिक है, हमेशा अच्छा खेलते हैं, ओपनिंग हैं और जे आपको जानप्रीत के साथ में ओपनिंग करते नजर आएंगे, तो मैं दोनों को ट्राई कर लूँगा। नॉर्वे की टीम इकबाल के आने के बाद बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाती है। रज़ा इकबाल ओपनिंग करेंगे। अगर आप इनके बिना इन तीनों में से किसी एक को भी ड्रॉप करते हुए खेलेंगे तो आपका टीम गाइस बहुत ज़्यादा रिस्की बन जाएगा। इनको स्ट्रॉन्ग करने के लिए आप अपना जो बैटिंग पक्ष है इसे स्ट्रॉन्ग करने के लिए आप हक को भी ट्राई कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा बड़ी लीग नहीं खेलना चाहते, हेड टू हेड के लिए जाएंगे तो वहाँ पर हक भी आपका काम आसान कर देंगे कम कंपटीशन के लिए। तो बाकी आपके लिए गाइस ट्राइबल पिक में प्लेयर होंगे। इब्राहिम की बात करें तो ये थोड़े से रिस्की प्ले रहते हैं हमेशा, क्योंकि ये कभी बहुत ज़्यादा अच्छा कर देते हैं, कभी ख़राब परफॉर्मेंस दे देते हैं। तो इनके साथ अगर आप जाने वाले हैं तो भाई कंफर्ट जोन से बाहर निकल कर ही खेलिएगा। शायद अगर ऊपर खेलने आते हैं तो आप इन्हें मौका दे सकते हैं, वरना ज़्यादातर मुकाबले में इनका बैटिंग ऑर्डर नंबर छः रहता है, मतलब बहुत ज़्यादा लेट खेलने आएंगे, कम चांस रहेंगे इनके बल्लेबाजी, यानी कि और कोई खास प्लेयर आपको खेलता नज़र नहीं आएगा। तो आज के लिए ये तीन अच्छे विकल्प हैं। अगर इन तीनों में से कोई ड्रॉप होगा जो नहीं खेलेगा उसको निकालते हुए मैं हक को इन कर लूँगा। अगर आप हेड टू हेड के लिए जाएंगे तब भी आपके लिए हक एक अच्छा विकल्प होगा। ऑलराउंडर में अफरीदी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। सात बट को मैं ट्राई करूंगा भाई, बल्लेबाजी भी क्या है ये गजब की करते हैं, हमेशा अच्छा खेलते हैं और आपको बॉलिंग के चलते भी ये कंप्लीट करते नज़र आ जाएंगे। इनके बाद मैं गौरी को ट्राई करूंगा क्योंकि इनके में आप कोई भी लीग वन गाइज नहीं कर सकेंगे, और मैं नशारी को ट्राई करूंगा। ये आपके लिए सेफेस्ट ऑप्शन है। इनके बाद अगर आप ज़्यादा ऑलराउंडर ट्राई करना चाहते हैं तो आप हैदर को मौका दे सकते हैं, बट इनमें से किसी को निकालते हुए हैदर को इन मत कीजिएगा। ये चार ऑप्शन है गाइज, बाकी मैं पूरा टीम आपको प्रीव्यू करा दूंगा लास्ट में। और बॉलिंग में आज मैं जाऊंगा भाई मलकाजी के साथ में। इनके आने के बाद जर्मनी टीम का जो परफॉर्मेंस है वो हमेशा से हमें ज़्यादा बढ़िया देखने को मिलता है, अच्छा खेलते हैं, झूठ पड़ने पर अच्छी खासी बल्लेबाजी भी ये कर लेते हैं और ये आपको डेथ के दो ओवर करते नज़र आएंगे। लास्ट में देखें तो बहुत ज़्यादा बढ़िया तरीके के साथ खेले थे, हालांकि विकेट तो नहीं ले पाए थे, चांस बहुत ज़्यादा क्रिएट किए थे। मुश्ताक हैं इनके बाद आपके पास, और आप चाहो तो अफरीदी को मौका दे सकते हैं इनके साथ में, क्योंकि अफरीदी भी बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त ऑप्शन है। इसके बाद मैं गाइस ट्राई करूंगा यहाँ पर ए खान को। तो आज के मुकाबला में ये होगा हमारा फाइनली प्रेडिक्ट टीम। अगर आपके पास ऑप्शन रहती है तो आप शाह को भी मौका दे सकते हैं। अफरीदी डेथ के ओवर करेंगे तो डेफिनेटली मैंने ट्राई करूंगा एज ए कैप्टन, हमेशा बढ़िया खेलते हैं। लास्ट में इन्होंने एक विकेट निकाला था, बल्ले और बॉलिंग दोनों से आपको प्रॉफिट देंगे। इसके बाद बीसी के लिए मैं रोहित खान को ट्राई सॉरी रोहित सिंह को ट्राई करूंगा। जीएल में जाएंगे, जानप्रीत अच्छा विकल्प होगा, टॉप ऑर्डर में खेलेंगे। आगा को आप जीएल में ट्राइबल पिक में ट्राई कर सकते हैं। As a captain A Khan भी अच्छा ऑप्शन रहेगा जीएल के लिए। अगर हेड टू हेड खेलने वाले हैं, एसएल खेलने वाले हैं, सेफेस्ट खेलने वाले हैं, रोहित के साथ अफरीदी को ट्राई कीजिएगा, चाहे आप इन दोनों को उल्टा भी ट्राई कर सकते हैं। जो होगा गाइज आज का हमारा फाइनली प्रेडिक्ट टीम। अगर लाइनअप में बदलाव नहीं होते तो इसी प्रेडिक्ट टीम के साथ हम खेलेंगे आज का मुकाबला। चेंजेस हो जाएंगे तो फाइनल टीम आपको फाइनली मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर। जो टीम आपको देते हैं वही हमेशा खुद लगाते हैं, हारेंगे साथ में, जीतेंगे भी साथ में।